नमस्कार दोस्तों दोस्तों क्या आपको भी डायबिटीज की बीमारी है या फिर आप इस शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए दवाइयाँ खाते खाते थक गए हैं? तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको इस डायबिटीज की बीमारी का एक ऐसा चमत्कारी आयुर्वेदिक इलाज बताएँगे जिसका प्रयोग करके दोस्तों आप अपनी इस डायबिटीज को बड़े ही अच्छे से मैनेज कर सकते हैं और इसको हमेशा कंट्रोल में बनाए रख सकते हैं। दोस्तों वैसे तो आप जानते ही होंगे कि ये डायबिटीज की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जिसके लिए हमें जिंदगी भर दवाइयों पर निर्भर रहना पड़ता है और आज के समय में भारत में पाँच करोड़ से अधिक लोगों को ये डायबिटीज की बीमारी है। तीन करोड़ से अधिक लोगों को आने वाले सालों में हो जाएगी, सरकार ऐसा बोल रही है। इस डायबिटीज की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन भी बहुत अधिक हैं। इस डायबिटीज की बीमारी के कारण ही हमारा पूरा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है। यदि आप इसको सही से मैनेज करेंगे तब आपकी एक तो उम्र लंबी होगी और दूसरा आप स्वस्थ जीवन भी जिएंगे। इसलिए आपको डायबिटीज का जब भी पता चले तब आपको इसको सही तरीके से मैनेज करना चाहिए और इसके लिए आपको घरेलू नुस्खा बनाना चाहिए, अपने खान पान पर ध्यान देना चाहिए, अपनी डेली की दिनचर्या को भी सही करना चाहिए। दोस्तों यदि आप शुगर को कंट्रोल करना चाहते हैं तो इन तीनों का ही रोल बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। यदि आप इन तीनों में से किसी भी एक चीज को मिस करते हैं तो जो दूसरी आपने दो चीजें की उनका कोई महत्व नहीं रहता, यानी नुस्खा प्लस डाइट और तीसरा अपनी दिनचर्या। आपने इन तीनों को पालन करना ही करना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं नुस्खे से, उसके बाद आपको बताएंगे दिनचर्या, उसके बाद आपको बताएंगे डाइट, यानी आपकी इस डायबिटीज का कंप्लीट सॉल्यूशन हम आपके लिए लेकर आए हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों इस नुस्खे के लिए आपको दो मुख्य सामग्री चाहिए और एक सहायक सामग्री। जो मुख्य सामग्री है उसमें दोस्तों जो पहली है वह है दोस्तों मेथी दाना। और दोस्तों मेथी के फायदे कौन नहीं जानता। दोस्तों मेथी दाना बढ़े हुए ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है और यदि डायबिटीज के मरीज मेथी का सेवन करते हैं तो उनको इस अपनी शुगर लेवल को मैनेज करने में बहुत अधिक फायदा मिलता है। टाइप टू डायबिटीज के मरीजों के लिए तो मेथी दाना है ही बहुत अधिक चमत्कारी, क्योंकि मेथी में गैलेक्टोमेनन गुण पाया जाता है जो ब्लड में शुगर के अवशोषण को कम करता है। दोस्तों मेथी जो डायबिटीज़ के मरीज होते हैं, यदि उनका पेट बढ़ जाता है उसके लिए भी बेहद कारगर है। ये हो गई पहली सामग्री। दूसरी जो इसके लिए सामग्री चाहिए दोस्तों वह है हल्दी। दोस्तों डायबिटीज़ के मरीजों के लिए हल्दी भी बेहद अधिक चमत्कारी है। डायबिटीज़ के मरीजों को हल्दी का सेवन करना चाहिए यदि वो अपने ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करना चाहते हैं और इस डायबिटीज़ की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उनसे भी बचा रहना चाहते हैं। दोस्तों ये हल्दी उनके हाई कोलेस्ट्रॉल को मैनेज करेगी और बहुत बार क्या होता है, इस हाई कोलेस्ट्रॉल के कारण भी हमारा शुगर लेवल बढ़ता है या शुगर लेवल के कारण भी हमारा हाई हाई कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, यानी ये दोनों ही एक दूसरे से कोरिलेट हैं। और यदि हम हल्दी का प्रयोग करेंगे तो ये दोनों ही हमारे मैनेज होंगे। और हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी मौजूद होते हैं जो हमारी ब्लड शुगर को मैनेज करते हैं। और जो तीसरी इसके लिए सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तों दालचीनी। दालचीनी क्या करेगी, मेथी और हल्दी के गुणों को और भी कई गुना अधिक बढ़ा देगी, जिससे आपको इसका बहुत तेजी से और बहुत जल्दी और बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आपको लिए बनाते हैं इस नुस्खे को। दोस्तों आपने क्या करना है, एक से डेढ़ गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है। अब आप इसमें एक चम्मच मेथी दाना का डाल दीजिए। जैसे हमने डाल दिया आपने भी ऐसे ही डालना है। अब दोस्तों इसमें आपने आधा छोटा चम्मच हल्दी का डालना है और एक चुटकी डालनी है दालचीनी। और इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपने ये डेढ़ कप या डेढ़ गिलास या एक गिलास पानी लिया था और वो एक कप न रह जाए। आप एक गिलास भी ले सकते हैं, डेढ़ गिलास भी पानी ले सकते हैं, पर आपने इसको तब तक उबालना है जब तक ये एक कप रह जाए। और जब दोस्तों ये एक कप रह जाए तो आपका काढ़ा रेडी है आपकी इस डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए, आपको इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से बचाने के लिए। अब आपने इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है और दोस्तों ये आपकी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा। चाहे आपकी शुगर लेवल 380, 480 कितनी भी रहती हो, ये उसको मैनेज करने में आपकी मदद करेगा। इसके लिए जो दूसरी चीज़ हो गई वो हो गई आपकी दिनचर्या। दोस्तों आपने क्या करना है, हर रोज सुबह और शाम को सैर वगैरह जरूर करनी है। इसके साथ में मंडूक का आसन जरूर करना है यदि आप अपने डायबिटीज़ को अच्छे से मैनेज करना चाहते हैं। अब जो अगली चीज़ है वो है दोस्तों इसमें डाइट का रोल, और डाइट का रोल भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। दोस्तों आपने एक अनाज यानी खाली गेहूं की रोटी नहीं खानी है, गेहूं के आटे की रोटी। आपने दोस्तों मिक्स अनाज की रोटी खानी है। और मिक्स अनाज में क्या-क्या, आपने गेहूं के साथ में बाजरा, जौ, रागी और चना, इन चार चीज़ों के को मिला के गेहूं के साथ में आटा पिसवाना है और उस आटे की आपने रोटी खानी है। और फिर देखिए दोस्तों कैसे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में बना रहेगा। उस आटे की रोटी रोटी खाने से ना आपका शुगर लेवल नॉर्मल आ जाएगा। इतना कारगर है ये चमत्कारी आटा भी। और यदि आप इस आटे के साथ में इस नुस्खे का सेवन करेंगे तब जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो बेहद अधिक चमत्कारी होगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस नुस्खे का सेवन कीजिए, अपनी दिनचर्या को सही कीजिए और इस मिक्स अनाज की रोटी खाइए और फिर हमें बताइए कि आपके शुगर लेवल पे आपको कितना असर दिखाई दिया। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।